Start now exercise ten point one. Match the following fractions with the figures representing them. अब यहाँ पे आपको क्या करना है, मैचिंग करना है इसमें आपको। जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा है, वन बाय फाइव दिया है, तो यहाँ पे देखिए आप वन बाय फाइव को हम किससे मैच करेंगे, दिस वन शेडेड है और टोटल पार्ट्स कितने हो गए, one two three four five. तो हमने इसको किससे मैच किया, ए नंबर से। नेक्स्ट है टू अपॉन थ्री। अब टू अपॉन थ्री को किससे मैच करेंगे हम, two upon three, two part shaded हो गए इसके और टोटल पार्ट्स हमारे थ्री हैं, तो हम इसको बी नंबर से मैच करेंगे। नेक्स्ट थ्री बाय फोर। अब थ्री बाय फोर का है हमारा, थ्री बाय फोर, तो उसको हमने सी से मैच किया। अब one by two, one by two का है, one by two, one part shaded है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, कौन सा नंबर है ये, डी। अब टू बाय फोर, अब टू बाय फोर का है, two by four, one two, two part shaded हो गए, टोटल पार्ट्स कितने हो गए हमारे, one two three four, four parts हो गए, तो ये कौन सा नंबर हो गया, ई। नेक्स्ट देखिए आप, अब यहाँ पे हमको क्या करना है, shade the figures according to given fractions. जो फ्रैक्शंस हमको दिए हैं उसके अकॉर्डिंग हमको क्या करना है, फिगर को शेड करना है। अब जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है थ्री बाय फोर, तो थ्री पार्ट्स ऊपर के केस ऊपर थ्री लिखा है तो हमको इसको थ्री पार्ट हमको शेडेड करना है। आप कुछ भी किसी भी टाइप से शेडेड कर सकते हैं, डॉट डॉट भी लगा सकते हैं, ऐसे लाइनिंग भी कर सकते हैं। अब वन बाय फोर है तो हम वन ऊपर लिखा है तो वन पार्ट इसका शेडेड करिए। देखिए मैं डॉट डॉट लगा रही हूँ, आप पूरा कलर भी कर सकते हैं। हमको बस शो करना है कि कैसे शेडेड किया है, किस टाइप से शेडेड किया है। अब नेक्स्ट है टू अपॉन थ्री, तो टू पार्ट इसके शेडेड करना है। ये टू पार्ट इसके शेडेड हो गए ऐसे। अब डी को भी देखिए, अब थ्री बाय फोर, इसके अब थ्री पार्ट शेडेड करना है। नेक्स्ट देखिए अब वन बाय फोर, अब इसके टू पार्ट्स है, चलिए हम इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। एक और डॉट डॉट हम बना देते हैं, एक और लाइन इसकी खींच लेते हैं, तो इसके कितने पार्ट्स हो गए, वन टू थ्री फोर। अब वन पार्ट इसका शेड कर देंगे। नेक्स्ट फाइव अपॉन एट, इसके भी फाइव पार्ट शेडेड कर देंगे आप, तो ये आप खुद करके रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, Question number third, write the fraction for each of the fractional number. यहाँ पे हमको नंबर दिए हुए हैं, फ्रैक्शनल नंबर दिए हुए हैं यहाँ पे आपको, और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे हमको फ्रैक्शन उसके लिखना है। अब सिक्स सेवन्थ लिखा हुआ है तो इसको कैसे लिखेंगे, six upon seven. Three fifth लिखा हुआ है तो three by five. Nine eighteenth लिखा हुआ है, इसको ऐसे करके लिखेंगे, टी एच स्पेलिंग लिखी हमने नंबर नेम्स की, उसके आगे हम टी एच एस लगा देंगे, nine upon eighteen. Seven tenth लिखा हुआ, seven upon ten. Four thirteenth लिखा हुआ है, four upon thirteen. Eleven nineteen लिखा हुआ है, eleven nineteen. Next question number four देखिए, write write the fractional number for each of the fractions. यहाँ पे हमको सिमिलर ऐसे ही इसको करना है, बट यहाँ पे क्या लिया है, फ्रैक्शंस दिए हुए हैं यहाँ पे हमको, और यहाँ पे क्या लिखना है, इसके फ्रैक्शनल नंबर लिखना है। अब फोर बाय फाइव लिखा है तो फोर लिखेंगे, डैश लगा के क्या लिखेंगे, फिफ्थ। फिफ्थ ऐसे लिखा था ना इसमें, फिफ्थ देखिए कैसे लिखा हुआ है, F I F T H S. तो सेम हमको यहाँ पे भी ऐसे ही लिखना है। सेवन अपॉन इलेवन लिखा हुआ है, सेवन लिखा है, बीच में डैश लगाना है आपको, और फिर नीचे क्या लिखा है, इलेवन लिखा हुआ है, तो क्या लिख देंगे, eleventh, E L E V E N T H S. Two upon eight लिखा हुआ है तो इसको क्या लिखेंगे, टू, बीच में डैश लगाएंगे और क्या लिखेंगे, eight. Next D four upon nine, four बीच में डैश लगाया और क्या लिखेंगे, नाइन्थ। नाइन की स्पेलिंग एन I N ही होता है, बट यहाँ पे ई नहीं लिखेंगे अपन, N I N T H S. Three upon seven लिखा है, थ्री डैश लगाया सेवन्थ लिखेंगे, टी एच एस लगा देंगे, S E V E N T H S. Eleven upon fifteen, eleven dash लगाया fifteen, F I F T double E N fifteen T H S. Okay student.